हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई यूटूब चैनल दीक्षाला सक्सेस मिरर दोस्तों आज मैं आपको बताने वाली हूँ भारती सम्मिधान के इतिहास में सबसे बड़े परिवर्तन के बारे में जी हां मैं बात करने जा रही हूँ अनुचे 35A और अनुचे 370 की जिसने भारती इतिहास में बहुत बड़ा परिवर्तन कर दिया है तो मैं आपको बताना चाहूँगी अनुचे 35A के बारे में तो बताना चाहूँगी अनुचे 35A जो है इसका जिक्र भारती सम्मिधान में कहीं नहीं है और इसका जिक्र या गया हलाकि इस सम्मिधान में अनुच्छेत 35A का जिक्र तो जरूर है लेकिन इसका जम्मू एवं कश्मीर से कोई डिरेक्ट सम्मंद नहीं है यानि सीधा सम्मंद इसका नहीं है दरसल इसे सम्मिधान के मुख भाग में नहीं बलकि इसके परिशिष्ट में सामिल किया गय चाहूंगी कि 14 मई 1954 में रास्ट पति के आदेश से अनुच्छेत 35A को सम्मिधान में जगे मिली थी 14 मई 1954 को ततकालीन रास्ट पती डाक्टर राजेंद प्रसाद ने एक आदेश पारित किया था इसमें आदेश के जरिये भारत में सम्मिधान में एक नया अनुच्छेत 35A समिधान का वह अनुच्छेद है जो जम्मू कश्मीर विधान सभा को लेकर प्रावधान करता है कि वह राजिक में इस्थाई निवाशियों को परिभासित कर सके तो अब मैं आपको बताना चाहूंगी कि अनुच्छेद 35A क्या है या उसके क्या मायने है तो अनुच्छेद 35A क्या है इसके बताना चाहूंगी कि अनुच्छेद 35A से जम्मू कश्मीर राजिक के लिए इस्थाई नागरिक्ता के नियम और नागरिकों के अधिकार तै होते हैं 14 माई 1954 के पहले जो कस्मीर में बस गए थे वो वहीं के इस्थाई निवासी माने जाएंगे फिर है वह व्यक्ति जो जम्मू और कश्मीर का इस्थाई निवासी नहीं है राज्य में संपत्ती नहीं खरीच सकता और इसके बाद और बताना चाहूंगी कि अनुशियत 35-A में मतब लोगों के क्या-क्या मायने हैं क्या-क्या उनको मिल सकता है तो आपको बताना चाहूंगी कि वह व्यक्ति जो जम्मू कश्मीर का इस्थाई निवासी नहीं है वे जम्मू एम कश्मीर की सरकारी नौक्रियों के लिए आवेदन भी नहीं कर सकता था वे वेक्ति जो जम्मू और कश्मीर का इस्थाई निवासी नहीं है वे जम्मू और कश्मीर की सरकारी उश्विद्यालेयों में दाखिला नहीं ले सकता था नहीं राज्य द्वारा कोई वित्ती सहायता प्राप्त कर सकता है। अब नुच्छे 370 में समय के साथ कई बदलाव किये गया जिसमें 1965 तक वहां राज्य पाल एवं मुख मंत्री नहीं होता था। उसकी जगह पर सदर ए रियासत और प्रधान मंत्री हुआ करते थे जिसे बाद में बदला गया। और पहले जम्मु एवं कश्मीर के में भारती नागरिक के जाने पर उसे अपने साथ पहचान पत्र ले जाना जरूरी होता था। लेकिन बाद में विरोध के बाद इस जोड़ा गया था तो आपको उसके बारें बताना चाहूंगी। अनुच्छे 35 एक ही वज़े से जम्मु कश्मीर के नागरिकों के पास दोरी नागरिकता होती थी। अनुच्छे 370 की वज़े से जम्मु कश्मीर में अलग जंडा अलग सम्मिधान चलता था। यह होता था अनुच्छे 370 के कारण कश्मीर में विधान सबा का कारेकाल 6 साल का होता था जबकि अन्य राज्यों में 5 साल का होता है। कानुन कश्मीर में लागू नहीं होते। इससे यहां ना तो आरच्छर मिलता ना ही नियुंतम वेतन का कानुन लागू होता। तो यह हमने आपको जानकाई दी अनुच्छे 370 के बारे में।